हमारी तीसरी गदी भिभी है तीली बंडल से संक्रियाय कराना जिसमें हम बच्चों को तीली बंडल के द्वारा ही जमा, घटा, गुना और भाग करना सिखाएंगे यहां हमारा मकसद है नव निष्ठा वाले बच्चे जो है छोटी संक्ख हैं जो दो उनको तक की उनका जमा, घटा, गुना और भाग कर सकें जबकि जो निष्ठा वाले बच्चे हैं हमारे वो इससे बड़ी संक्ख्याओं को कर सकते हैं तो यहां जो भाग है वो हमारा जो बच्चों को आज आना चलिए नव निष्ठा का है कि वो दो संख्याओं को भाग कर सके एक संख्या से जबकि जो हमारे निश्ठा वाले बच्चे हैं वो तीन संख्याओं को भाग कर सके एक संख्या से तो यह हम किस तरह से कर सकते हैं तीली बंडल की साहता से वो हम देखेंगे यहां हम देखते हैं कि अभी हमने बच्चों को स सिखा दिया कि किस तरह से हम बंडल और तीली को जोड़कर संधिया बनाते हैं तो जैसे हमने देखा था कि ये एक, दो, तीन बंडल है और साथ में हैं तीन तीलिया अगर हम देखें कि तीन बंडल और तीन तीली है और यहां एक दूसरे बिच्चे के पास में है दो बंडल और दो तीली आपके पास हैं तीन बंडल और तीन तीली मिलके मेरे पास हैं दो बंडल और दो तीलिया तो ये 10, 10, 20 और 21, 22 तो अब इन्हें हमें जोरना है तो हमें ये थ्यान रखना है कि हम बंडल वले घर में किन को रखेंगे? बंडल को तो यहां बंडल 3 जो है मेरे साथी के है और 2 बंडल है मेरे इसी तरह से अगर हम देखें खुली वाली तीलिया मेरे साथी की है 3 और मेरी है 2 तो यहां कुल कितनी तीलिया हुई? कुल कितने बंडल हुए? ये देखने के लिए हम बच्चों को कहेंगे अब वो संख्याय लिखें तो साथी की तीलिया है 3 और मेरी है 2 तो साथी के पास बंदल थे 3 और मेरे पास बंदल थे 2 जब हम यह यहां लिख लेते हैं इसके बाद हम कहेंगे बच्चों को अब तीलियों के साथ तीलियों को और बंदल के साथ बंदल को जोड़ें बच्चे पहले तीली और बंदल की सहायता से ही उन्हें जोड़ेंगे जै दो, तीन, चार, पांच तो बच्चे जो है यहाँ पर लिखे पांच और वो पांच उसने किस तरह से तीलियों को ही गिन के निकाला इसी तरह से अब वो बंडल को गिनेगा बंडल है एक, दो, तीन जो उसके साथ ही के है और दो उस बच्चे के तो पुल बंडल हो गए 5 इस तरह से हमें बच्चों को ये बताना है कि बंडल को बंडल के साथ जोड़ना है और तीली को तीली के साथ जोड़ना है इस तरह से ये हमारा जोड़ हुआ इसी तरह से हम बच्चों को घटा करना सिखाएंगे बच्चों को ये भी बताना है कि तीली के घर में तीलियां ही रहेंगी और बंडल के घर में बंडल तो अगर यहां हम देखते हैं कि बंडल पहले बच्चों को इससे हम छोटे और बड़े का भी बताएंगे कि कौनसी संख्या बड़ी है और कौनसी छोटी वो बच्चे किस तरह से पैचाने तो जहां ज्यादा बंडल होंगे वो संख्या बड़ी और जहां कम होंगे वो संख्या छोटी तो इससे बच्चों को ये ऐसास हो जाएगा छोटी संख्या कौन सी और बड़ी संख्या कौन सी है जिससे बच्चे जो है बड़ी संख्या को उपर और छोटी को नीचे लिख पाएंगे तो अगर उन्हें हमें घटा करना सिखाना है तो घटा में हम देखेंगे इसी तरह से बच्चों को बोलें कि ये तीन बंडल है और ये चार तीली तो तीन बंडल और चार तीली इनको गिने और बंडल और तीली के धर में उनको लिखें तो यहां बच्चा लिखेगा तीन बंडल और चार तीली इसके बाद में दूसरे बच्चे को हम देते हैं दो बंडल और एक तीली तो यह कितना हो गया? बच्चा इसको इस तरह से लिखेगा दो बंडल और एक तीली अब जो बच्चे को घटाना है तो यहां तीन बंडल थे अगर तीन बंडल में से दो बंडल ले लिए गए अब ये दो बंडल अगर ले लिए तो बच्चे के पास में कितने बंडल बच्चे एक बंडल इस तरह से बच्चे जो है बंडल को बंडल के साथ में और तीली को तीली के साथ में घटा के लिखे तीली भी इसी तरह से कर सकते हैं, पहले हम थीलियों का कराएंगे और उसके बाद बंडल का, अगर ये एक बच्चे के पास में चार थीली हैं, इसमें से दूसरे बच्चे को वो एक दे देता है, तो कितनी थीली बच्च गई? तीन थीली, हम नवश्चा बच्चों को गुना भी इसी प्रकास से कर सकते हैं, जैसे हमने देखा बच्चों को अब हमने स्ट्रॉ गिन के बता दिया कि किस तर से बच्चे जो है स्ट्रॉ की साहिता से गिंती कर सकते हैं, जमा और खटा कर सकते हैं, तो गुना के लिए हम बच्चों को जो हैं स्ट्रॉ दें और उन्हें बोलें कि आप इतनी चार के सम्हूं में रखे तो ये चार का एक सम्हूं बना दूसरा सम्हूं एक और चार का और ये तीसरा सम्हूं एक चार का और बन गया इस तरह से बच्चे जो हैं वो सम्हूं बना लेंगे समू बनाने के बार में हम उने बोलें कि अब आपको बताओ कि आपके पसमे कुल कितने स्ट्रॉथ है तो यह हुआ चार और चार आठ आठ और चार बारा तो इस तरह से बच्चे समझने लगते हैं कि किसी चीज को बार बार जोड़ना जो है उसको हम क्या कहते हैं गुणा भी कह सकते हैं या गुणा कह सकते हैं तो जो हमारा मल्टिप्लिकेशन है वो रिपेटड एडिशन ही है इस तरह से बच्चों को हम बता सकते हैं कि गुणा जो है वो किस तरह से किया जा सकता है concrete चीजे लेगे इसके बार में एक और तरीका है ये CD नुमा हम बना के विता सकते अगर हमें 4 का पहाड़ा बनाना है तो हम पहले 4 लाइने खीश ले और जब उसको हम एक बार कट करते हैं तो ये हो गया है 4 एक बार यानि कितना आ गया 4 हमें ये बिंदू गिनने हैं कि कितने हैं तो इसमें बच्चा गिनेगा 1, 2, 3, 4 तो ये आ गया 4 इसी तरह से अगर हम जब दूसरी लाइन खीश रहे हैं तो अब यहां 4 को जब हमने 2 बारे लिया तो वो कितना हुआ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो इस तरह से जो हैं बच्चे पहाड़ा बना सकते हैं बिंदू को गिनते हुए इसी तरह से 3 पे, 4 पे और हम इस तरह से पहाड़े को पूरा कर सकते हैं तो इस तरह से बच्चे जो हैं बहुत आसानी से अपने आप ये करके सीख सकते हैं कि किस तरह से हम जो हैं पहाडे बनाते हैं या पहाडों का actual में मतलब क्या होता है अभी ज़ादा तर हम यह कलते हैं कि उन्हें रठवाने की कोशुश कलते हैं और उनकी समझ इस बात पे नहीं बन पाती तो इसकी सायता से बच्चे जब समझ लेते हैं तो ज़रुत पढ़ने पे वो अपने आप उसको बना भी लेते हैं और जब लगाता है प्राक्टस में आते हैं तो वो उनकी याताश में भी रहता है इसी तरह से हम गुना भी जो हैं करते हैं गुना के लिए हम देखेंगे कि हम बच्चों को गुना का मतलब है जैसे यहां हमने देखा कि बार बार जोडने का मतलब है गुना करना और भाग का मतलब है उसको बांट देना तो यहां हम इसको इसी स्ट्रॉ की सायता से कराएं बच्चों को जो है ये देके straw और कहें कि आप दो-दो जो है अपने साथियों में बाढ़िये तो अगर हम 18 straw दे रहे हैं बच्चे को और उने कहते कि हर एक बच्चे को अपने 2 देने हैं तो कितने बच्चों को वो straw मिल सकते हैं ये आप टौफी लेके या कोई दूसरा उधारन लेके भी कर सकते हैं जैसे अपसर क्लास में birthday होती है तो कई बच्चे इस तरह से करते हैं तो वहां हम देखेंगे कि बच्चों को real life से connectivity भी मिलती है और वो समझ जाते हैं कि भाग करना याने बांटना भाग जो है जब हम term यूज करते हैं तो कई बच्चे जो हैं उसको सब एक maths का concept समझते हैं कि जब हम उसको बांटना बोलते हैं तो वो इसको बहुत जल्ली समझ जाते हैं तो यहां बच्चों को straw दे के कहें कि आप इसको दो-दो बाटो तो दो बांटने का मतलब है अगर मैंने 18 straw दिये हैं दो और कम हो गए उसके पास में एक, दो, तीन, चार, पांच, छे इस तरह से करते होए जब बच्चा पहुंच तो वो देखते हैं कि वो कितनों में 9 बच्चों में बट गए हैं इस तरह से हम बच्चों को बता सकते हैं कि अगर 18 स्ट्रॉथ है हमारे पास और हर बच्चे को हमने 2 स्ट्रॉथ दिये तो वो कितने बच्चों में बटे हैं? 9 बच्चों में तो इसी को ही हम बार में जब यह करा लें बाटने के activity तो हम बता सकते हैं बच्चों को की बाटना याने भाग करना तो अगर हम इस तरह से भाग करते हैं तो 18 को हमने 2-2 सब को दिये तो वो 9 बच्चों के बीच में बट गए तो इस तरह से बहुत ही आसानी से उनके regular life में इस चीज को करते हुए वो गुणा, भाग, जमा और घटा का concept समझ सकते हैं